Good morning friends, currency pre market analysis पे आप सभी का स्वागत है। आज सेवेंथ ऑफ नवंबर 2023 मंगलवार and I am your host Ashish Barua. आइए देखते हैं कल करेंसी मार्केट में क्या-क्या एक्टिविटीज हुआ है और यहाँ से हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, उसके लिए चार्ट में चलते हैं। DOLLARINDEX जो अभी आपका 105.32 में है, यहाँ पे आप देखिए ये जो थर्ड नवंबर का स्ट्रॉन्ग नेगेटिव कैंडल था लास्ट फ्राइडे का, उसके बाद हमें फॉलो थ्रू चाहिए था जो अभी तक हुआ नहीं है। लेकिन क्या एक्टिविटीज हुआ रहा है, इनसाइड बार कैंडल्स बन रहा है। दैट बीइंग द केस, इस जो मदर कैंडल है, इस मदर कैंडल के बाद एक पॉजिटिव कैंडल आ रहा है। उसके बाद जैसे ही आज या आने वाले दिनों में ये मदर कैंडल के लो के नीचे जाएगा, एक अच्छा खासा बढ़िया सा सेल ऑफ हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे इसके ऊपर जो 105.5060 लेवल से वहां पे एक रेजिस्टेंस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जब तक उसके ऊपर प्राइस नहीं जाते हैं तब तक sideways and then low break down पे एक अच्छा खासा सेल ऑफ हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। डॉलर रुपी साइडवेज कंसोलिडेशन जारी है। कल लोअर ओपनिंग हुआ था अराउंड 83.1415 एंड क्रॉल कर, करते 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 फिर दोबारा ऊपर चला गया 83.2223। सो वही हो रहा है, कंसोलिडेशन होने देते हैं। यहाँ पे ऐसा लग रहा था कि जब मैं ऊपर में जाने का प्रयास कर रहा हूँ और हो नहीं रहा है तो मैं नीचे के तरफ ही जाने का प्रयास करूँ, लेकिन नीचे के तरफ काफी डिमांड है, बाइंग डिमांड दिख रहा है। सो, हमें प्राइस को जैसे कंसोलिडेट होते हैं वैसे कंसोलिडेट होने देते हैं, बिकॉज इसके ज़्यादा, इससे ज़्यादा हम कुछ कर नहीं सकते। <laughs> मीन्स कहने का मतलब हम इसको डायरेक्ट नहीं कर सकते, ऊपर चलते हुए नीचे आ, ऐसा बोलने से भी बोल तो सकते हैं, लेकिन मार्केट क्या हमें सुनेगा नहीं सुनेगा। सो मार्केट को हमें फॉलो करना चाहिए, मार्केट कैसे क्या बोल रहा है क्या नहीं कर रहा है। सो, हमें अभी वही साइडवेज कंसोलिडेशन में जाना है। अभी नीचे के तरफ ऐसा लग रहा था कि ये 82.80 से 83.00 की तरफ आना चाहिए, लेकिन कल फिर दोबारा नीचे ओपनिंग होके फिर ऊपर जाके क्लोज दिया है। सो, हमें इंतजार करना पड़ेगा। जीबीपी डॉलर, जीबीपी डॉलर का आप देखोगे थर्ड नवंबर का जो कैंडल है, वो जो स्ट्रॉन्ग मदर कैंडल, उसके ऊपर फॉलो थ्रू चाहिए था। कल ऊपर गया था, लेकिन एक इन्वर्टेड पिन बार बनाया हुआ है, इन्वर्टेड हैमर बोलिए, इन्वर्टेड पिन बार बोलिए। तो अभी हमें देखना है ये जो सपोर्ट है, ये एक सपोर्ट जोन बन चुका है आपका वन ट्वेंटी थ्री टू जीरो से one twenty three four zero के बीच में। क्या इस सपोर्ट जोन को ये रेस्पेक्ट करता है एंड उसके बाद ऊपर की तरफ जाता है, something like this. In such a case जैसे ही हाई को तोड़ेगा एक अपवर्ड मोमेंटम हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। क्या ये होता है, हमें देखना पड़ेगा। जीबीपी आईएनआर सिमिलरली फ्राइडे का जो स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव कैंडल दिया है उसके बाद फॉलो थ्रू हमें नहीं मिला, रेदर एक इन्वर्टेड पिन बार बन चुका है। सो इट्स ए, इसके मीन्स इन्वर्टेड पिन बार का मीन्स सेल ऑफ, और इन्वर्टेड पिन बार बना कहाँ पे, रेजिस्टेंस लाइन पे। तो यहाँ पे दो प्रोबेबिलिटीज है, एक प्रोबेबिलिटी ये इन्वर्टेड पिन बार के लो के नीचे थोड़ा सा करेक्शंस, करेक्शंस मीन्स टुवर्ड्स से ये जो मदर कैंडल है उसका करीबन 50% करेक्शंस एक्सपेक्ट हो सकते हैं, लेकिन वहाँ पे हमें देखना है, यहाँ पे हमें एक सपोर्ट लेवल मिल रहा है, ये वाला एक सपोर्ट जोन है। इस सपोर्ट जोन को क्या तोड़ता है, अगर तोड़ता है तो 50% के तरफ 50% ऑफ द मदर कैंडल्स जो है उस तरफ जा सकता है। क्या ये होता है, हमें देखना पड़ेगा। यूरो डॉलर में भी सिमिलरली एक इन्वर्टेड पिन बार बनाया हुआ है जो बहुत ही छोटा बट बहुत ही भयानक कैंडल है। इसके लो के नीचे एक सेल ऑफ हो सकता है, लेकिन वही हमें देखना है कि नीचे की तरफ एक सपोर्ट लेवल है, क्या इस सपोर्ट को तोड़ता है या नहीं। यूरो आईएनआर सिमिलरली यहाँ पे इन्वर्टेड पिन बार बनाया हुआ है जो एक नेगेटिव कैंडल है। सो, अभी there may be higher possibilities कि यूरो में, यूरो आईएनआर में कम डाउन टुवर्ड्स 88.76। अभी यूरो डॉलर, यूरो डॉलर का ऑलरेडी यही है कि इन्वर्टेड पिन बार बनाया हुआ है, तो इसके लो के नीचे एक सेल ऑफ, ये साइड आपका जो सपोर्ट जोन है इसको क्या तोड़ता है ये हमें देखना पड़ेगा। डॉलर येन ट्रेंड लाइन सपोर्ट में सपोर्ट लेके ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट कैंडल यही है कि जो कल का बुलिश कैंडल है, ये बुलिश कैंडल इसके लो के नीचे अगर स्ट्रॉन्ग क्लोज देता है तो अच्छा खासा सेल ऑफ होगा। एल्स साइडवेज मदर कैंडल के अंदर में आपका जो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर का मदर कैंडल है उसके अंदर में ही देखिए ना, 4 दिन बराबर इसी मदर कैंडल के अंदर में रुका हुआ है। तो एक तो है कि इस मदर कैंडल के अंदर में साइडवेज कंसोलिडेट करेगा, दूसरा वाला ये पॉसिबिलिटीज है कि कल का जो आपका ग्रीन कैंडल बनाया हुआ है उसके लो के नीचे एक अच्छा खासा सेल ऑफ हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यूरो, अ, येन आईएनआर में भी सिमिलरली कल का जो रेड कैंडल है उसके हाई के ऊपर एक अपवर्ड बायस हम देख सकते हैं, लेकिन जब तक ये मदर कैंडल का रेंज ब्रेक आउट नहीं करता है either on the higher side और ऑन द लोअर साइड, तो साइडवेज एक बिहेव हो सकता है। डॉलर कैंडी 1.370, सो ये आपका 1.36 के आसपास आने का प्रयास सपोर्ट लेवल था, ये 1.3630 तक आके फिर एक पॉजिटिव कैंडल बना रहा है। तो यहाँ पे एक साइडवेज बिहेव करने देते हैं। Aussie dollar six point six four eight three. यहाँ पे हमारा ये एक्सपेक्टेशंस था कि अगर क्या ये ब्रेकआउट करते हैं ऊपर की तरफ, in such a case breakout करने के बाद जो रिट्रेस करेगा उसके बाद हाई को तोड़ेगा तो एक अपवर्ड अच्छा खासा मोमेंटम हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन कल का जो प्राइस एक्शन है वो फॉलो थ्रू नहीं दिया है, तो यहाँ पे थोड़ा सा क्लैरिटी चाहिए। क्या ये टाइम पास करता है? टाइम पास अगर करता है तो ऊपर की तरफ ब्रेकआउट के लिए मस्त एकदम आइडियल सिचुएशन हो सकता है। अगर टाइम पास नहीं करके डायरेक्टली नीचे आता है तो फिर देखना पड़ेगा कहाँ से ये सपोर्ट लेते हैं। C N H seven point two eight two five ये सपोर्ट लेवल पे आके एक मीन्स पॉज कैंडल बनाया हुआ है, तो यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेशन हम देख सकते हैं। ब्रेंट क्रूड 86.09 ये ब्रेंट क्रूड फ्यूचर्स है। ये आप देखोगे कि कल ये 87 का जो सपोर्ट लेवल था वहीं पे रेजिस्टेंस लेके नीचे आने का प्रयास कर रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मीन्स साइडवेज टू हल्का सा नेगेटिव बायस है अगर कोई नेगेटिव न्यूज नहीं आते हैं। डॉलर आपका यूएस टेन ईयर ट्रेजरी 4.647, यहाँ पे हमारा ये एक्सपेक्टेशंस क्या है? ये जो आपका फ्राइडे का नेगेटिव कैंडल था, लेकिन ये इस लेवल पे सपोर्ट दिया था, ये जो हमने एक जोन बनाया हुआ है रेड कलर का, यहाँ पे सपोर्ट दिया। There are three probabilities from here. एक प्रोबेबिलिटी डायरेक्ट नीचे जाएगा, अगर डायरेक्ट नीचे जाता है तो ज्यादा स्ट्रेंथ नहीं रहेगा। अगर ये साइडवेज क्रॉल करके उसके बाद तोड़ता है तो एक अच्छा खासा डाउनवर्ड मोमेंटम हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तीसरा वाला सिचुएशन की डायरेक्ट वी शेप ऊपर की तरफ जाने का, लेकिन करंट मार्केट सिनेरियो पे लगता नहीं कि ये वी शेप रिकवरी कर सकता है। देयर आर हायर पॉसिबिलिटीज यहाँ पे ये टाइम पास करके मीन्स दो पांच दिन साइडवेज क्रॉलिंग करके उसके बाद लो के तरफ अगर ब्रेक डाउन करते हैं, इन सच केस एक अच्छा खासा डाउनवर्ड मोमेंटम हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आपका यूएस टू ईयर ट्रेजरी, तो यहाँ पे देखते देखने वाला क्या चीज था कि लोअर हाई लोअर लो बन चुका था, एक स्ट्रॉन्ग नेगेटिव कैंडल था, ट्रेंड लाइन सपोर्ट को ब्रेक डाउन किया था। अभी हमें चाहिए था फॉलो थ्रू, जो फॉलो थ्रू हुआ नहीं, रेदर बाउंस बैक किया। अभी बाउंस बैक जो किया वो देखने वाला चीज है, ये ब्रेक डाउन फिर बाउंस बैक करके रेजिस्टेंस कहाँ पे ले रहा है, रेजिस्टेंस ले रहा है ट्रेंड लाइन पे। सो, यहाँ पे अगर ये रेजिस्टेंस लेता है तो थोड़ा सा फिर डाउनवर्ड मूव होगा, फिर कल का जो लो है, ग्रीन कैंडल का जो लो है, उसको ब्रेक करने का प्रयास करेगा। तो एक बार ब्रेक करने देते हैं, फिर नए सिरे से इसका एनालिसिस हम देखेंगे। So currency pre market analysis अभी के लिए इतना ही। अभी करेंसी अभी आपका करेंसी इन ए नटशेल, तो DOLLARINDEX अभी है 105.35। सो यहाँ पे ये इमीडिएटली पहले का जो सपोर्ट था 105.645060, वहाँ पे रेजिस्टेंस लेके फिर नीचे आने का प्रोबेबिलिटीज है। उसके लिए इस टाइप का एक मूव होना चाहिए। कल का जो लो है यानी सिक्स नवंबर का जो लो है उस लो के नीचे जाना चाहिए। इन सच केस एक स्ट्रॉन्ग डाउनवर्ड मूवमेंट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। डॉलर रुपी साइडवेज कंसोलिडेशन चल रहा है। कल गैप डाउन ओपन हुआ था, ऐसा लग रहा था कि शायद ये 82 80 से 83.00 की तरफ जा रहे हैं, लेकिन नीचे की तरफ अच्छा खासा डिमांड है। तो आइदर डिमांड को खत्म होना पड़ेगा या सप्लाई, यहाँ पे जो इनविजिबल हैंड्स का रेजिस्टेंस है उसको खत्म होना पड़ेगा। तब तक, जब तक खत्म नहीं होता तब तक ये साइडवेज कंसोलिडेशन में ही रहेगा। जीबीपी डॉलर जो फ्राइडे का एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल बनाया हुआ था, उसके बाद हमें फॉलो थ्रू चाहिए था, जो फॉलो थ्रू हुआ नहीं है। अभी कल एक इन्वर्टेड पिन बार बनाया हुआ है, अभी पिन बार के लो के नीचे एक सेल ऑफ आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे एक सपोर्ट जोन है। क्या है? 1.23 से 1.2330। क्या इस जोन पे सपोर्ट लेके दोबारा ऊपर की तरफ जाता है? अगर दोबारा ऊपर की तरफ जाते हैं तो जैसे ही ये पिन बार यानी कल के हाई के ऊपर जाएगा तो एक अच्छा खासा अपवर्ड मोमेंटम ये दे सकता है। यूरो डॉलर 1.0709 ये भी कल फॉलो थ्रू नहीं दिया। ये फ्राइडे का स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल के बाद एक इन्वर्टेड पिन बार दिया हुआ है। ये इन्वर्टेड पिन बार मीन्स एक सेल ऑफ का इंडिकेशंस। तो यहाँ पर भी सेल ऑफ आना चाहिए प्राइस कैंडल के हिसाब से, लेकिन एक सपोर्ट लेवल है। ये जो पहले रेजिस्टेंस था वो एक सपोर्ट का काम करना चाहिए, लेकिन करना चाहिए तो ठीक है, लेकिन मार्केट क्या उसको सपोर्ट करेगा ये आज के दिन हमें देखना है। अगर सपोर्ट करता है तो इन सच ए केस ऐसा करके सपोर्ट करके जैसे फिर हाई को तोड़ेगा इस ये हाई के ऊपर, तो एक अच्छा खासा हम बाउंस बैक ऊपर की तरफ एक्सपेक्ट कर सकते हैं। डॉलर येन 150.12, ये जो ट्रेंड लाइन सपोर्ट है वहीं पे एक strong greenish candle, strong bull candle बनाया हुआ है। अभी ये पहला है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के मदर कैंडल के अंदर में 4 दिन बिता दिया है। तो यहाँ पे जब तक ये मदर कैंडल के आइदर साइड ब्रेकआउट नहीं करते हैं, either on the higher side और ऑन द लोअर साइड, तब तक यहाँ पे मीन्स ज्यादा ट्रेंडेड मूव हम देख नहीं सकते। साइडवेज इसी रेंज के अंदर में हो सकता है। एक पॉसिबिलिटी है कल का जो ग्रीन कैंडल बनाया हुआ है उसके लो के नीचे अगर प्राइस जाते हैं इस इन दैट केस एक सेल ऑफ हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और आपका येन आईएनआर का सिमिलरली ये जो रेड कैंडल है इसके हाई के ऊपर क्लोज देना चाहिए अगर इसको ऊपर जाना है तो, अदरवाइज ये थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के मदर कैंडल के अंदर में ही टाइम पास करना चाहिए for some more time. So currency in a nutshell यहीं तक।
आशा करता हूँ ये प्रेजेंटेशन आपको अच्छा लगा होगा। If so like कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए among your friends circle. Thank you and have a great day ahead.